कुरोना वारत संक्रमर की संभावित तीसरी लहर से मुकाबला करने के लिए उतर प्रदेश में लगातार स्वास्त सुविधाओं को बहतर बनाने पर जोर दिया जा रहा है अस्पतालों में ना सर्फ संसाधन बढ़ाया जा रहे हैं बलकि दक्ष मानव संसाधन की वैवस्ता भी की जा रही है सभी सांसद्वा विधायक सामुदाइक स्वास्त केंद्रों सीचसी को गोद लेकर उसे चमकाने में जुटे हुए हैं और अब मुख्यमंत्री योगी आधितनात ने भी प्रदेश की चार सीचसी गोद लेकर सीधा संदेश दिया है कि कुरोना से बच्चों वा बड़ों को बचाने के लिए हर हाल में बहतर इंतजाम किये जाएं इसी के अंतरगत मुख्यमंत्री योगी आधितनात ने गोरगपूर के सीचसी जंगल कोडिया वा सीचसी चरगामा को गोद लिया है इन सीचसी को शाशन के ओर से पत्र भेज कर वहां मौजूदा संसादनों की सूची मांगी गई है यहाँ ऑक्सीजन की वेवस्था होगी और कुरोना के इलाज के बहतर इंतजाम किये जाएंगे इस संबन में अडिशनल सीमो डॉक्टर नीरच कुमार पांडे ने बताया कि मुख्यमंत्री जी द्वारा गोद लिये गये सीचसी पर पहले से ही सुविधाये बहतर हैं लेकिन अब उन पर और बहतर सुविधायें उपलब्द कराया जाएगा साथ ही विशेशक यो डॉक्टरों की तैनाती की जाएगी इस संबन में गोरकपुर नीरच से बात करती हुए अडिशनल सीमो डॉक्टर एंगे पांडे ने बताया जंगल कौडिया दोनों जगा हमारी CAC पहले से कारे कर रही थी और हम उसको और बहतर बनाने की दिशा में कारे कर रहे हैं डॉक्टरों की तैनाती की जाएगी और हर तरह से एकोशिश की जाएगी कि जंता को CAC का लाब पूरी तरह प्राप्त हो सके कारे करके फैंड़ की जाएगी की जाएगी की जाएगी का रहा हमारी CAC